हेलो और नमस्कार एवरीवन, मैं डॉक्टर महिमा भारत होम्योपैथी से। आज हम बात करने वाले हैं vitiligo, जिसको हम सफ़ेद दाग और ल्यूकोडर्मा के नाम से भी जानते हैं। vitiligo विश्व में एक परसेंट लोगों को होता है। vitiligo एक बहुत कॉमन बीमारी है जिसके कुछ मिथ प्रचलित है। आज हम बात करेंगे उन्हीं Myths के बारे में और कुछ कॉजेज़ के बारे में और कुछ ट्रिगरिंग फैक्टर्स के बारे में। तो जो vitiligo, जिसको हम सफ़ेद दाग भी कहते हैं, ये टू टाइप्स का होता है। सबसे पहले एक जनरलाइज्ड होता है और एक Segmental होता है। जनरलाइज्ड, जैसे कि नाम ही बोल रहा है कि जनरलाइज्ड है और कहीं पर भी हो सकता है बॉडी में। तो ये हमारे मुंह पर हो सकता है, मुंह के अंदर हो सकता है, नाक पर हो सकता है, नाक के अंदर हो सकता है या किसी भी बॉडी पार्ट के ओरिफिसेस में हो सकता है। जो जनरलाइज्ड होता है उसके बढ़ने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, वो ज़्यादा जल्दी से फैलता है, उसका जो कोर्स होता है वो जल्दी डेवलप होता है। Segmental, जहाँ की वो एक किसी भी एक बॉडी पार्ट तक रहता है, किसी भी एक बॉडी पार्ट से नहीं फैलता है, उसका जो कोर्स है वो रैपिड नहीं है, वो एक टाइम पीरियड को सीमित रखता है। अब हम बात करते हैं vitiligo के कुछ Myths के बारे में। vitiligo का जो पहला मिथ है ये है कि वो skin cancer में डेवलप हो जाता है। vitiligo के जो वाइट पैचेस होते हैं, जिनको हम मैक्यूल्स कहते हैं, चमड़ी पर जो सफ़ेद रंग के milky white कलर के जो पैचेस होते हैं वो skin cancer में डेवलप हो जाते हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं होता। vitiligo में मेलेनिन का एब्सेंस हो जाना होता है। मेलेनोसाइट्स मेलेनिन का प्रोडक्शन नहीं कर रही है, इसीलिए vitiligo हो रहा है। वो skin cancer में बिल्कुल ट्रांसफॉर्म नहीं होगा, डेवलप नहीं होगा। skin cancer एक अलग बीमारी है जिसमें प्रोलिफ्रेशन हो जाता है, एक्सेस प्रोलिफ्रेशन हो रहा है या फिर और कुछ डीजनरेशन हो रही है। तो ये मिथ अपने अपने दिमाग से हटा दीजिए। vitiligo का दूसरा मिथ ये है कि वो छूने से फैलता है। vitiligo कभी छूने से नहीं फैलता है, बिकॉज vitiligo एक ऑटो इम्यून डिजीज़ है जो कि हमारी बॉडी अपने अगेंस्ट ऑटो एंटीबॉडीज़ बनाकर क्रिएट कर रही है। ये कोई contagious डिजीज़ नहीं है, जैसे कि फंगल इन्फेक्शन होता है वो छूने से ज़रूर फैल सकता है, पर vitiligo कभी आपको छूने से नहीं फैलेगा। तो vitiligo के पेशेंट के साथ आप ऐसा बिहेव ना करें कभी कि उसको अछूत या फिर उसको स्ट्रेस फील हो, क्योंकि जो vitiligo का मेन कॉज ये भी हो सकता है कि वो स्ट्रेस हो। तो ऐसे पेशेंट को आप ज़्यादा स्ट्रेस ना दें और उसको ऐसा फील ना कराएं कि वो अछूत है या फिर उसको कोई ऐसी डिजीज़ हुई है कि आप उसको टच नहीं कर सकते, फैमिली मेम्बर्स उसके साथ ऐसा बिहेव कर रहे हैं। तीसरा vitiligo का मिथ है कि ये leprosy है। leprosy एक बिल्कुल अलग बीमारी है जिसको हम कुष्ठ रोग कहते हैं। leprosy एक ट्यूबरकुलस बैक्टीरिया से होती है, ट्यूबरकुलोसिस का एक टाइप होती है। leprosy और vitiligo बिल्कुल दो अलग चीज़ होती है। leprosy में भी वाइट पिगमेंटेशन आती है, बट vitiligo के वाइट पिगमेंटेशन और leprosy की वाइट पिगमेंटेशन बिल्कुल अलग होते हैं। इसमें मिल्की पैचेस होते हैं, ये contagious नहीं होता है, ये आपकी जानलेवा बीमारी नहीं है। कुछ लोग ये भी कहते हैं कि vitiligo जानलेवा बीमारी है। vitiligo बिल्कुल जानलेवा बीमारी नहीं है। vitiligo का ट्रीटमेंट है। अगर vitiligo का अगर कोई ट्रीटमेंट नहीं भी लेता है तो भी ये आपकी बॉडी को हार्म नहीं करेगी। आपकी बॉडी पर वाइट पैचेस पूरी बॉडी पर आ जाएंगे, बट आपको बिल्कुल भी फेटल नहीं होगी ये डिजीज़। vitiligo के कुछ ऐसे मिथ है कि vitiligo कुछ खाने से हो जाता है, जैसे कि कुछ लोग कहते हैं कि खट्टी चीज़ें, विटामिन सी का इंटेक ज़्यादा करते हैं तो vitiligo हो जाता है उन लोगों में। ऐसा बिल्कुल नहीं है। विटामिन सी या फिर कोई और भी विटामिन आपकी बॉडी को एंटीऑक्सीडेंट्स प्रोवाइड करते हैं, वो आपकी बॉडी के लिए अच्छे होते हैं। तो ये कुछ ऐसे myths हैं जो कि हमें vitiligo के पेशेंट को बताने चाहिए, सो दैट उनको मालूम हो कि आप ऐसा ना करें या फिर वो ज़्यादा मेंटल स्ट्रेस ना ले, क्योंकि vitiligo का एक कॉज स्ट्रेस भी है। तो वो जो vitiligo का पेशेंट है स्ट्रेस से दूर रहे, वो अपना लाइफस्टाइल अच्छा करे और वो हेल्दी रहे, खुश रहे, तभी vitiligo ठीक होगा। तो ये myths को जानिए और अपने vitiligo को ठीक कीजिए। नमस्ते।